नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है करंट चाचा के इस एपिसोड में जो आज ग्यारह मई को आप रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं। पर इस वीडियो में उतना ही एनर्जी, उतना ही कंटेंट है जितना कि आप लाइव सेक्शन में देखते थे। हेल्थ, शायद एन सी आर का पूरा एक तूफान, इन दोनों कंडीशंस ने अलाउ नहीं किया कि हम आपके सामने सुबह लाइव आ पाते। पर फिलहाल सेशन तो होगा और ये सेशन हो रहा है, चिंता मत करिएगा, हम आपके साथ लाइव भी जुड़ेंगे। इसमें नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करते रहिएगा, whatever questions I ask you और आपके जो क्वेश्चन हो जवाब आपको वही मिलेगा। चालू करते हैं आज के सेशन को with a very positive thing. कहा जाता है तेजस्विनी क्षमोपेते नातिकार्क श्यामाश्चरेत अति निर्मथना द्विहिश्चना चंदनापि जायते। चिंता मत करिए, इसका मतलब है कि तेजस्विनी क्षमोपेते मतलब आप उन लोगों से जो कि बेहतरीन पढ़े लिखे हो, ब्रिलियंट हो, वाइज हो, उनसे बदतमीजी से बात मत किया करिए, रूडली बात मत किया करिए, क्योंकि चंदन में भी जब बड़ा तेज फोर्स लगाया जाता है ना तो चंदन में भी आग लग जाती है, और चंदन की आग अगर लग जाए, सूखे चंदन की आग लग जाए तो बुझाना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे लोगों से जब आप बात करेंगे ना तो फिर क्षमा मिलेगा ही नहीं, फिर सीधे आदमी सामने वाला भस्म हो जाता है। इसीलिए वो लोग शांत होते हैं पढ़े लिखे वाले, पर उनसे पंगा नहीं लेने का। आइए, आप भी पढ़े लिखे हैं इसलिए हम आपसे पंगा नहीं लेंगे और हम चालू करेंगे सेशन। आपको बता दें, आपको वो मुकाम हासिल करना है जहां पे विजडम आप तक पहुंच जाए। पढ़ने के बाद ही ऐसा होगा, ये रैंक्स की बस बात नहीं है, पढ़ने के बाद की बात है, जर्नी है पूरी। And I want you to go through that journey. ये लोग भी गए हैं और अपने आप को कहीं ना कहीं यहाँ स्थापित किया है, आप भी जरूर करेंगे। हाँ, आज एक अंतिम अवसर है आपको, अगर हमारे साथ जुड़ना है एक अफोर्डेबल रेट में। वैसे तो अवसर बहुत मिलेंगे, पर एक अफोर्डेबल रेट में भी एक अवसर चल रहा है। लास्ट डे है आज इस ऑफर का। ये ऑफर है कि आपको पंद्रह मंथ्स का सब्सक्रिप्शन मिलेगा, मतलब आप पंद्रह महीने तक हम लोगों का चेहरा देखेंगे मात्र चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। Two four nine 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 में आपको पंद्रह महीने का कोर्स मिलेगा। मतलब पीटी से लेकर मेंस तक का सारा वन स्टॉप सोल्यूशन आपको मिलने वाला है। वन स्टॉप सोल्यूशन, पीटी हो, इंटरव्यू हो, एसे हो, Current Affairs हो, जिस चीज में आप जाना चाहें सब आपको यहाँ मिलेगा। एक डेडिकेटेड रूटीन के साथ आपका चलेगा, आप जुड़ सकते हैं। आज ये ऑफर खत्म हो जाएगा, इसके बाद आपको यही प्राइस हो जाएगा five nine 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 nine. तो आप क्यों रुके हैं, आखिर आप किसके लिए रुके? अफोर्डेबिलिटी आ गई, चेहरा देख ही रहे हैं आप लोग, अब आपको भरोसा कर लेना चाहिए। तो आरंभ बैच चालू हो रहा है। आरंभ batch starts from already started from seventh of May, पर अभी बैकग्राउंड में चीजें चल रही हैं। आपको एक कोड लगाना पड़ेगा सी एम सी। मान लीजिए जब आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप ऐप डाउनलोड करिए, प्लस चुनिए, फिफ्टीन मंथ्स चुनिए और वहां पे डालिए सी एम सी कोड। अपने आप आप देखेंगे ऑफर आ गया आपका, स्लैश हो गया पूरा प्राइस। चलिए चालू करते हैं सेशन को। पहला टॉपिक आज हम जो लेना चाह रहे थे वो थे Polish farmers march against E U climate policies. तो पोलैंड के फार्मर्स ई यू की फॉरेन या ई यू की एक पॉलिसी एग्रीकल्चर उसके खिलाफ जा रहे हैं। तो इन्वायरमेंट एंड डेवलपमेंट का एक इशू है जिसमें पोलैंड के फार्मर्स परेशान हैं। आइए देखते हैं क्यों।
यूरोपियन यूनियन ने एक चालू किया है डील, एक एग्रीकल्चरल स्कीम जिसका नाम है ग्रीन डील। तो यूरोपियन यूनियन कहा जाता है थर्ड लार्जेस्ट एमिटर है ग्रीन हाउस गैसेस का, आफ्टर चाइना एंड यू एस। अगर पूरे यूरोपियन यूनियन को जोड़ दे तब यूरोपियन यूनियन है, नहीं तो भारत है वहां पे। To become climate neutral by twenty fifty, ये चाहता है मैं क्लाइमेट न्यूट्रल बन जाऊं by twenty fifty European Union, इसीलिए ये लॉ से बाइंडिंग करना चाहता है कुछ चीजों को अपने मेंबर कंट्रीज के ऊपर, इसीलिए लोग वहां पे ट्रिगर कर रहे हैं रिएक्शन के तौर पे। ये क्या बोल रहा है, ई यू बोल रहा है कि भाई मुझे दो हज़ार पचास तक क्लाइमेट न्यूट्रलिटी लेकर आनी है, जैसे भी लाऊं लेकर आनी है। Increase the reduction in its emission to at least fifty percent and work towards fifty-five percent in the near future. मुझे अपने reduction in its emissions to at least fifty percent पे वर्क करना है। E U had committed to reduce its emissions by forty percent by twenty thirty, अब उसको फिफ्टी परसेंट कर दिया है। अब कहानी है कैसे, तो एक बहुत बड़ा सेक्टर है एग्रीकल्चर का। उस एग्रीकल्चर में खेती के दौरान ग्रीन हाउस गैस एमिशन हो रहा होता है, मीथेन एमिशन हो रहा होता है, और अगर एमिशन को रोकना है तो यूरोपियन यूनियन अगर उस पर अंकुश लगाना चाहता है तो इसको एग्रीकल्चर पे रेवोल्यूशन लाना पड़ेगा, एग्रीकल्चर पे शिकंजा कसना पड़ेगा। और पोलिश के फार्मर क्या बोले, पोलैंड के farmer, we are protesting because we don't want to become slaves on our own land. ये बोलते हैं according to the green deal we are supposed to grow what E U will tell us, what European Union will tell us, हम वही उगाएंगे क्या? बोला ऐसा है, हम ऐसा नहीं करने वाले। तो पोलैंड जैसी कंट्री परेशान है, क्यों? क्योंकि इसको लग रहा है यार यूरोपियन यूनियन जबरदस्ती कुछ चीजों को हमारे ऊपर थोपेगी, और थोप भी सकती, कोई बड़ी बात नहीं है। अब आपको एक जवाब यहाँ पे ये देना है, नीचे कमेंट करके दीजिए तब तक, कि यूरोपियन यूनियन का कौन सी कंट्री निगेटिव लिस्ट में है जो यूरोपियन यूनियन में नहीं आती, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो जहां आप इंटीग्रेटेड इकोनॉमी बना लेते हैं वहां आप यूरोपियन यूनियन का सबसे बड़ा एग्जाम्पल ले सकते हैं, और जो पॉलिसी एक मानेगा उसको सबको मानना पड़ेगा। तो अब यहीं पे ट्रिगर होगा कि मैं आपको मानना चाहता हूं या नहीं मानना चाहता हूं। पोलैंड बोला भाई ये हमसे नहीं हो पाएगा, हम नहीं मानेंगे। तो ग्रीन डील टर्म है यूरोपियन यूनियन के लिए, और इसके तहत ये सारी चीजों पे काम कर रहा है जहां रिडक्शन को मैं पचास प्रतिशत तक घटा सकूं और दो हज़ार पचास तक क्लाइमेट न्यूट्रलिटी ले आऊं, कार्बन न्यूट्रलिटी ले आऊं। इसके लिए एग्रीकल्चर के ऊपर बहुत वर्क करना पड़ेगा यूरोप को। फिलहाल पोलैंड तो प्रोटेस्ट में है। आइए अगला टॉपिक देखते हैं। Chasm between Biden and Netanyahu widens as Israel vows to continue war. Netanyahu हमने आपको बताया था, ये इस पे भरोसा नहीं करने का, और ये थीम हमारी भले ही लोकेशन हो पर हम उसके पहले आपको अपनी थीम दिखाना चाहेंगे। ये है हमारी थीम, इतना आसानी से नहीं छोड़ेंगे हम, इतना आसानी से नहीं छोड़ेंगे। ये कौन बोला? नेतन्याहू है। ये देखिए नेतन्याहू साहब हैं ये। तो नेतन्याहू क्या बोल रहे हैं, भाई हम इतना आसानी से नहीं छोड़ेंगे। किसको? गाजा को, हमास को हम नहीं छोड़ेंगे। अच्छा, यू एस से भी बैर खाने को तैयार है इस समय इजराइल। यू एस का क्या वैल्यू है इजराइल ने उसको दिखा दिया।
यू एस का पूरा बेचारे का जितना वर्थ था सब गिरा दिया उसने इजराइल ने। इजराइल ने बोला अगर हमें अकेले लड़ना पड़ा हम अकेले लड़ेंगे, तुम बैठो अपने घर पे। अब यू एस जैसी कंट्री को इजराइल नकार रहा है, दोस्त है। देखिए दुश्मन तो हमने दस चीज बोलता ही है, जिस दिन दोस्त आपको छोटा बोलने लगे बेकार आदमी है, उस दिन तो वाकई में संकट है आपके ऊपर। और इजराइल और यू एस दोस्त है और यहां बोल रहा है कि हम तुम्हारी सुनेंगे नहीं, तो कष्ट की बात तो है भाई उनके लिए। पर समझना यह है कि ये है गाजा का एरिया, और गाजा के एरिया में ये है रफा क्रॉसिंग, जहां पे लगभग गाजा की सारी आबादी बैठकर यहां बैठ गई है आकर। यहीं पे अब गाजा बोल रहा है, सॉरी इजराइल बोल रहा है कि हम इसी में एंटर करेंगे और यहीं पे लोगों को मार देंगे। ऑलरेडी पैंतीस हजार से चालीस हजार लोग मर गए हैं और बाकी भी वहां पे ये खत्म कर देगा। ये इरेस क्रॉसिंग है जो कि नॉर्थ में है, ये रफा क्रॉसिंग है जो कि साउथ में है, ये इरेस क्रॉसिंग है जो कि आपकी नॉर्थ में है। ये इजिप्ट से बॉर्डर बन रहा है, आप देख सकते हैं इजिप्ट से आपका बॉर्डर बन रहा है, और ये मेरा पूरा इजराइल की टेरिटरी है। आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। India backs Palestine bid for full U N membership. India की डिप्लोमेसी अलग ही चल रही इधर। इंडिया बोला इजराइल से hello how are you, Israel बोला I am fine. U N में मीटिंग की है, पैलेस्टीन का होना चाहिए मेंबरशिप, पैलेस्टीन तुम्हारा पूरा हम यू एन का मेंबरशिप के लिए हाँ करते हैं। इजराइल से फिर बोला how are you, are you fine, Israel बोला हाँ I am fine. Palestine से और यू एन मेंबरशिप मिल गई। अब मतलब हम क्या करें, हमारी डिप्लोमेसी देखिए, हमारी डिप्लोमेसी, हम अपने आइडियल से पीछे नहीं हट रहे। हमने बोला कि भाई तुम्हें कंट्री दिलाएंगे, आज से नहीं तब से बोल रहे हैं हम, नाइनटीन फोर्टी सेवन से जब से हमने अपने आप को संभाला तब से हम बोले भाई तुम्हें मिलना चाहिए। हाँ वो बात अलग है कि हम इजराइल से दोस्ती नहीं छोड़ेंगे, इजराइल भी मेरे लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं उससे तो दूर नहीं जाऊंगा। हाँ मैं तुम्हारे बिडिंग जरूर कर दूंगा। यही हुआ यू एन में वोटिंग, और बोला हाँ मिलना चाहिए सर इनको। तो एक सौ तिरानवे मेंबर जनरल असेंबली मिले मॉर्निंग में और बोले कि भाई admission of new members to the United Nations in support of the state of Palestine's full membership in the U N, which was presented by the U A E as a chair of the Arab group in May. बोला भाई बनना तो चाहिए। अच्छा इस रेजोल्यूशन एक सौ तैंतालीस वोट्स फेवर में भी मिले हैं, including India, that is against, uh, maybe that is uh, maybe a very good thing that has happened. Nine against भी मिले, twenty-five abstention मिले हैं, तो ठीक है, जिसको नहीं बनने देना है वो नहीं बनने दे, पर एक सौ तिरानवे एक सौ तैंतालीस अच्छा खासा स्कोर इनका मिल गया। भारत समर्थन करा कि भाई पैलेस्टीन को पूरा मेंबरशिप दो, ये है हमारा डिप्लोमेसी। हम तुम्हारा मेंबरशिप भी चाहते हैं, तुम्हारी as a two state solution हम हमेशा ही बोले, हाँ इजराइल को हम छोड़ेंगे नहीं, ये भी तय है। हाँ ये जबरदस्त टॉपिक है, Farmers in Idukki lose the spice of livelihood. भाई मेरा टॉपिक एग्रीकल्चर का है। Bharat is a varied country, varied land, varied geography, varied topography, varied agriculture, varied culture, varied language, everything is varied. अब यहां पे स्पाइसेस कहाँ है? नीचे साउथ में स्पाइसेस दिख रहे हैं मुझे। स्पाइसेस इकोनॉमी चल रही है वहां की, अच्छा खासा अर्निंग हो रहा है। कहा जाता है पूरे विश्व का सेवेंटी परसेंट स्पाइसेस जो एक्सपोर्ट हो रहा है या ट्रेड में है, भारत की देन है वो। भारत सेवेंटी परसेंट का ट्रेडिंग कर रहा है। अब इतना इंपॉर्टेंट है स्पाइस, तो समझना बहुत जरूरी है मेरे लिए। हुआ क्या है, आइए पहले समझते हैं एग्रीकल्चर में स्पाइसेस की रिक्वायरमेंट क्या है।
Different spice का डिफरेंट स्पेसिफिक टेम्परेचर रिक्वायरमेंट अपना होता है। जैसे black pepper cardamom warmer area में अच्छे से उग पाते हैं, tropical climate, while cumin and coriander they prefer temperate conditions. तो ये कंडीशन लिख लीजिए गुरु, यही आना है आपके पीटी में कि ब्लैक पेपर और कार्डमम को चाहिए कैसा, ट्रॉपिकल वार्मर क्लाइमेट, और क्यूमिन्स को और कोरिएंडर को क्या चाहिए, टेम्परेट कंडीशंस। मैनी, अच्छा अच्छा एक काम करिएगा जरा इन सब का हिंदी भी लिख दीजिएगा नीचे, तो ये बड़ा हमने अंग्रेजी बोल दिया यहाँ तो। Black pepper, cardamom, cumin, coriander, जरा नीचे लिख के बताइएगा तो क्या हिंदी में होता है ये, देखे तो कितना लोग हिंदी हिंदी जानते हैं इनका, क्योंकि आता लिखा हुआ ना तो हिंदी लोग ढूंढते क्या है ये। Many species require certain level of humidity, तो भाई जो ट्रॉपिकल में होगा उसको रेनफॉल चाहिए, जो टेम्परेट में होगा उसको कम में भी काम चलेगा। वेल डिस्ट्रीब्यूटेड रेनफॉल चाहिए, याद रखिएगा। Okay, altitude of region can impact spice cultivation, जैसे कि cultivation of high value spices like saffron is often done at higher altitudes in regions like Jammu Kashmir where the climate is cooler, of course. Saffron हमारे जम्मू कश्मीर में होता है। Spices are often harvested at specific times of the year when climatic conditions are most favorable. जैसे कार्डमम की harvesting in Kerala is typically done during the monsoon season. जब आपका मानसून है मतलब ह्यूमिडिटी अच्छा खासा, तब कार्डमम की की जाती है। ट्रॉपिकल है cardamom. Well drained loamy soil चाहिए, गुड ऑर्गेनिक कंटेंट, यही प्रिफर होती है स्पाइस क्रॉप्स को। और आपको बैलेंस चाहिए, लोमी का मतलब होता है कि आपको बैलेंस चाहिए, सैंड लोम के बीच में अच्छा खासा बैलेंस होना चाहिए, तब मेरा उगेगा स्पाइस। पर आप पूछ सकते हैं कि सर ये news क्यों है आखिर? ये news इसलिए आ रही है क्योंकि कहा जा रहा है हमारा हमारा जो स्पाइसेस है केरला का वो खराब हो रहा है, ड्राई हो रहा है, लीव्स उसकी ड्राई पड़ जा रही हैं, येलो पड़ जा रही हैं। सवाल उठता है क्यों? तो आपको जवाब भी पता है कि भाई अगर आप एक्सट्रीम टेम्परेचर कर दोगे, पानी कम कर दोगे, जो ट्रॉपिकल में रहना चाहता है उसको कम कर दोगे, स्वाभाविक सी बात है खराब हो जाएगा। कार्डमम खराब हो रहा है, और कार्डमम को अभी हमने आपको बताया ट्रॉपिकल क्लाइमेट चाहिए, मतलब मेरा अगर पानी नहीं बरसेगा तो कार्डमम खराब हो जाएगा। कार्डमम सूख रहे हैं, देखिए सूख रहे हैं सब। तो we are we were having evergreen cardamoms few months back, now they have turned into yellow dry sheets और येलो ड्राई क्रॉप्स। परेशानी की बात है। और इस सब के पीछे कौन है भाई? मेरा क्लाइमेट चेंज को सब क्या ठीक रहा, इसी के ऊपर फटता है climate change, extreme of temperature, यही इसकी कहानी बनती है। टर्मरिक एंड जिंजर की बात की जाए, these rhizomatous spices prefer well drained sandy loam soils. Black pepper thrive in lateritic soil, black pepper.
कार्डमम को चाहिए लोमी सॉइल। पर पॉइंट ये है, अगर मेरा रेनफॉल कम होगा तो मेरा कार्डमम खराब होगा। यही आपका टॉपिक आया है, आपको बस इतना याद रखना है। मेरा एग्रीकल्चर का स्पाइसेस का अगर मैं देख रहा हूं इस समय, my cardamom is struggling because of less rainfall. And why only cardamom? Other spices that wanted rainfall, they are suffering because they don't have the rainfall, suffer करेंगे और एक्सपोर्ट खराब होगा। एक्सपोर्ट खराब होगा तो रीजनल डेवलपमेंट खराब होगा, मतलब वापस से वही क्राइसिस है, विशियस सर्कल बन गया। मेरा क्लाइमेट खराब तो मेरा प्रोडक्शन खराब, तो मेरा इनकम खराब, तो मेरा एक्सपोर्ट खराब, तो मेरा सब दिक्कत ही दिक्कत। रीजनल डेवलपमेंट सफर करेगा। तो केरला हो, तमिलनाडु, यहाँ पे कम से कम चीजें ठीक हो रही थी, वहां पे वापस से सफरिंग चालू हो जाएगी, स्पाइसेस का मार्केट खराब हो जाएगा। आइए अगली चीज दिखाते हैं आपको। The hills are alive with the sound of voting. हाँ हाँ, बढ़िया टॉपिक है। Hills are alive with the sound of voting. Topic हम गवर्नेंस का आपको देना चाहेंगे इसमें, the theme is governance. अच्छा, कहानी ये है कि दो एक ही आदमी है जो दो कॉन्स्टिट्यूएंसी में देगा वोट। ये एक आदमी की दास्तां नहीं है, ये एक पूरी एरिया है। कहाँ की आइए दिखाते हैं आपको। इसमें आपको देखिए गौर से, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा का बॉर्डर देखिए आप। ये एरिया भाई ईस्टर्न घाट्स पे भी है, पूरा ईस्टर्न घाट्स है। इस एरिया में अगर ऐसा कुछ बना हुआ है बॉर्डर, तो कुछ लोग क्या बोलते हैं, उनको पता नहीं कि वो अभी आंध्र प्रदेश में है कि उड़ीसा में है। तो खबर ये आ रही है कि सुबह वो जाके आंध्र प्रदेश में वोटिंग देते हैं और शाम में जाके उड़ीसा में वोटिंग दे रहे हैं। ये कैसे संभव है? क्या भारत में आप दो वोटर कार्ड रख सकते हैं? क्या आप दो बार वोटिंग कर सकते हैं? वो जो इंडेलिबल लिंक बोलते हैं, इंक बोलते हैं, वो क्या कोई मतलब नहीं रख पा रही है? इसका आपको सीधा सा आंसर देते हैं और समझने की आप कोशिश करिएगा। No person is eligible to be registered as a voter in two places under section seventeen and eighteen of the Representation of People Act nineteen fifty. जी हाँ, आप दो जगह से वोटर कार्ड नहीं बना सकते, एक ही जगह से बनाना होगा। अगर आपने अपना एड्रेस चेंज किया है तो आपको फॉर्म भरना पड़ता है और फॉर्म आपको जमा करना पड़ेगा ताकि आपका पुराना जो है वो खारिज हो सके और नई जगह आपका वोटर में ऐड हो सके। आपको स्वाभाविक सी बात है अपने यहाँ पे नाम कटवाना होगा। अगर आपने पुरानी जगह नाम नहीं कटवाया और नई जगह नाम लिखवा लिया है तो इसके ऊपर भी चार्ज है that they are punishable under section thirty-one of the Representation of People Act nineteen fifty with imprisonment for a term which may extend to one year or with fine or with both. Fine भी लग सकता है, जुर्माना भी हो सकता है और एक साल तक के लिए जेल भी हो सकती है। दोनों चीज आ रही है यहाँ पे। वापस से वही इंपॉर्टेंट चीज देखिए, ये याद रखिएगा, Representation of People Act nineteen fifty हमारे लिए है, Representation of People Act nineteen fifty one उनके लिए है जो कैंडिडेट है, जो वहां पे आके अपना अपना व्यवस्था बनाएंगे, वो इलेक्टर्स के, या उनकी बात है कैंडिडेट्स की कि उनके ऊपर क्या क्या रूल्स होंगे।
आइए, fresh water quest the likely new gold hunt. Water की बात है, वाटर की बात है और बड़ी अच्छी बात है। पहले हम आपको इस वाटर की थीम में एक चीज दिखाना चाहेंगे, वो देख लीजिएगा। देखिए आपके पास कितना वाटर है, जितना वाटर है उसका छियानवे पॉइंट पाँच परसेंट तो ओशन में है, बचा कितना, फ्रेश वाटर कितना है, ढाई प्रतिशत। उस ढाई प्रतिशत का भी अड़सठ परसेंट ग्लेशियर और आइस कैप में है, बचा का ग्राउंड वाटर में तीस, मतलब ग्राउंड वाटर में ज्यादा है as compare to surface water. अच्छा, जो सरफेस वाटर भी है उसमें भी परमाफ्रॉस्ट बना हुआ है, सेवेंटी परसेंट सतह पे जमा हुआ है। उसके बाद लेक में है बीस पॉइंट नौ परसेंट, और उसके बाद अगर आप देखेंगे एटमॉस्फेयर में तीन परसेंट है पानी मेरा, तीन परसेंट। उसके बाद रिवर में पॉइंट फोर नाइन बस है, स्वॉम्प मार्शेस में two point six, soil moisture में थ्री पॉइंट एट। ये कहानी है। तो मेरा पानी जो मुझे दिख रहा है सतह पे बहुत कम है। तो लड़ाई इसीलिए इस आर्टिकल में कहा गया कि भाई अगला युद्ध सच में होना है पानी पर। आप इस बात का जायजा इस बात से लगाइए कि हमारे दिल्ली एन सी आर के रीजन में पानी कम है और कम होता जा रहा है, इसीलिए लोग घबराए हुए हैं और हमें इससे लड़ने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। तो इस आर्टिकल में एक अच्छी बात कही, आइए वो समझते हैं पहले आपसे। आर्टिकल में बात की गई है एक्सप्लोरेशन ऑफ वाटर की। एक्सप्लोरेशन ऑफ वाटर ये कहां पे होगा? Where it will be under the ocean, जहां सलाइन पानी है उसके नीचे हो सकता है एक्सप्लोर करने पे मुझे मिलेगा फ्रेश वाटर। कुछ रिसर्चेस कहती हैं कि ऐसा होना संभव है, फ्रेश वाटर नीचे हो सकता है। अब इसको कैसे एक्सप्लोर किया जाए, यहां पे याद आता है मुझे U N CLOS, United Nation Convention on the Law of the Seas nineteen eighty two, जो बोलता है कि हर कंट्री का एक बॉर्डर है, रिसोर्सेस सारे वहां पे उसी के होंगे और उसका नाम है, मान लीजिए मेरी कंट्री का बॉर्डर है यहाँ पे, तो यहां से लेकर दो सौ नॉटिकल माइल तक जो भी है वो सब क्या है, E E Z, exclusive economic zone, wherein whatever the resources are. और रिसोर्सेज कौन से, सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, जो रिसोर्स हो सब इसी कंट्री का है, वो एक्सप्लोर करके निकाल सकती है। और बोला गया है कि फ्रेश वाटर पे वॉर से बचना है तो इसको चालू कर दो। अगला भी एक तरीका दिखता है हमें आजकल जो है डीसैलिनाइजेशन प्लांट्स। भारत भी वर्क कर रहा है इसके ऊपर, हमारे पास भी डीसैलिनाइजेशन प्लांट है, हम और लगाने की बात कर रहे हैं डीसैलिनाइजेशन प्लांट। केरला में भी है, लक्षद्वीप में भी है, हम और लगाने की बात भी कर रहे हैं, क्योंकि एक बात तो तय है कि भाई जितना पानी मेरा समंदर में है छियानवे परसेंट, और उतना तो मुझे यहां कहां मिलेगा।
इसीलिए हमें कुछ ना कुछ अब वर्क करना पड़ेगा। तो यहां भी एक्सप्लोर करना होगा, यहां भी करना होगा। तीसरा जो एक्सप्लोरेशन चल रहा है वो तो चल ही रहा है मून्स पर। किसके मून पर? हम ढूंढ रहे हैं जुपिटर का मून, हम ढूंढ रहे हैं दूसरे ग्रहों का मून, जहां पर कहा जा रहा है पानी ही पानी है, पर वो कैसा पानी है अभी हमें नहीं पता है, but we are still exploring it. So in order to save the war, in order to save the humanity, we need to conserve the water right now, ताकि वो भविष्य में काम आ सके। तो का पानी बचाइए यार, पानी बचाना बहुत जरूरी है। आइए अगला टॉपिक है the fraying of the model code of conduct. जबरदस्त आर्टिकल, जबरदस्त आर्टिकल है, पीडी आचार्य साहब बहुत बढ़िया लिखते हैं, बहुत बढ़िया। इलेक्शन मेरा थीम है, fraying of the model code of conduct. आपको क्या लगता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट कुछ है नहीं? आइए देखते हैं क्या है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट। पहले समझिएगा, सुप्रीम कोर्ट साहब का एक जजमेंट है, वो जजमेंट आया Election Commission of India versus State of Tamil Nadu and others, nineteen ninety three का जजमेंट है। सुप्रीम कोर्ट क्या बोल रहे हैं कि भाई तुम इलेक्शन कमीशन हो, हनुमान जी को बल याद दिलाया गया था जामवंत ने, अब यहां पे बल याद दिला रहा सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन को, भाई आर्टिकल तीन सौ पच्चीस, तीन सौ चौवालीस है तुम्हारे पास। I entrust and the constitution has entrusted the powers to conduct the elections transparently, fairly, genuinely to you. You are the survey serva of election thing. बोला कि भाई E C has a high constitutional authority charged with the function and the duty of ensuring free and fair elections. You are clothed in immense power. Why don't you work? अच्छा, वर्क करने के सिलसिले में आ गए, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगा दिया, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आ गया। मतलब आपका जब से मैं इलेक्शन का अनाउंस कर चुका हूं तब से लेकर आगे तक जब तक रिजल्ट ना आ जाए, आप सब मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो करोगे। ये क्या है? आचार संहिता। अपना आचार सही रखो, व्यवहार सही रखो, ऐसा कुछ मत करो कि वहां पे आक्रोश हो, जन आक्रोश हो, एक दूसरे के खिलाफ ब्लैबर मत करो। ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है। अब अगला सवाल, क्या ये स्टैट्यूटरी है? नहीं सर, इसके ऊपर कोई लीगल अथॉरिटी नहीं, कोई लॉ नहीं है इसके बैकिंग में। तो इसका मतलब है कि मैं कोर्ट नहीं जा सकता। अगर किसी ने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को वायलेट कर दिया, I can not go to the court, क्योंकि लॉ ही नहीं है। क्या लॉ पॉलिटिकल पार्टी बनाएगी? कतई नहीं बनाएगी। क्यों नहीं बनाएगी? क्योंकि सब फंस जाएंगे बनाएगी तो। अपने को अंकुश रखने के लिए कौन लॉ बनाया भाई आज तक? मैं बताइए। आप हो सकता है ना घर से बाहर ना निकलते होंगे, पापा जी तो निकलते हैं ना, बोले पापा जी आप भी मत निकलो, पता क्या होगा। तो कहानी यही, अपने को अंकुश करने के लिए कौन लॉ बनाया आज तक? कोई नहीं बनाएगा। पर पीडी आचार्य साहब ने एक बड़ा बढ़िया चीज बताया, बोला मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का कोई लॉ तो नहीं है, पर मैं तुम्हें एक चीज दिखाता हूं। The conduct of election rules and the representation of people act, इन दोनों में ही कोई भी प्रोविजन नहीं है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का। It does not have any provision for model code of conduct, that's very true. And this is your P T का question. Neither the Representation of People Act nor the conduct of election rules makes any provision for the model code of conduct. That's very true. But however, The election symbols reservation and allotment order brought out by the E C I. अब ये सोचिएगा, मेरे पास इलेक्शन सिंबल्स ऑर्डर है नाइनटीन सिक्सटी एट का, इसमें प्रोविजन है with the violation of the model code of conduct. Symbols order was issued in exercise of the powers conferred by the Article three twenty-four. इसका पैराग्राफ सिक्सटीन ए बोलता है that in case of violation of the model code of conduct or other direction or orders of the commission, it can suspend the recognition of a party or in an extreme case even withdraw its recognition. Suspend भी कर सकता है, withdraw भी कर सकता है recognition। तो गुरु मिल गया पावर। रूल के तहत साफ साफ लिखा हुआ है कि आपके पास पावर है। रूल कहां से बना? आर्टिकल थ्री ट्वेंटी फोर को देखते हुए बना। मैंने ऑर्डर बनाया ई सी आई का नाइनटीन सिक्सटी एट में, और उसके तहत मैं आपको बोलता हूं कि अगर कोई पार्टी, कोई पार्टी का कार्यकर्ता, कोई स्टार कैंपेनर अगर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को खारिज करे, वॉयलेट करे, सस्पेंड करो आप। किसको सस्पेंड करो? पार्टी के रिकॉग्निशन को सस्पेंड कर दो। मैं तो मैंने अच्छा, अगर पार्टी का रिकॉग्निशन ही सस्पेंड हो जाएगा तो उसे सारी जो मिली हुई बेनिफिट सब छीन ली जाएंगी। सस्पेंड कर रहा हूं तो मानिए दो महीने के लिए क्या छीन लिया, अब दो महीने के लिए किसी का आपने नेशनल स्टेटस छीन लिया, कहानी खत्म इस पार्टी की, स्टेट पार्टी कहानी खत्म। ये पावर है। पर इस आर्टिकल में कहा गया कि टी एन शेषन साहब के बाद किसी ने जरूरत ही नहीं की, किसी ने, बुरा मत मानिएगा भाई प्लीज, जो भी इसको सुन रहा हो एकदम बुरा मत मानिएगा, इस आर्टिकल में कह रहा है, हम नहीं कह रहे। टी एन शेषन साहब के बाद किसी ने इतनी हिम्मत नहीं की। आगे की कहानी। So the E C I has the power to act decisively against the violators of the model code of conduct. We have seen the E C I taking violators of the election campaign for twenty-four to forty-eight hours. बोला कि ऐसे भी तो आप चौबीस से अड़तालीस घंटे तक के लिए किसी कैंपेनर को बैठा लेते हो, सस्पेंड कर देते हो, तो ऐसा इलेक्शन के लिए कर दो तो डर ही जाएगा। It can also take the violator of the campaign in the election no matter how he high he or she is. बोला आप उसको भी हटा सकते हो, पर आप हटाते नहीं हो। पॉइंट तो यही, आप हटाते नहीं हो। तो डिमांड की जा रही है गुरु कि इसको आप पहले तो लेजिस्लेशन के तहत you have to give it some law का backing, you have to give some law का backing. And till the time it is not there, try to interpret the sections, try to use your power. You are E C I, you are clothed in immense power. Article three twenty-four power दे रहा है यार, यूज करो उसको, करके तो देखो मजा आएगा, ईमानदारी मजा दिला देगी, ये बोला जा रहा है। पर आइए देखते हैं, अभी ऐसा तो हो नहीं पा रहा है। पर सुप्रीम कोर्ट ने बार बार एक ही चीज कही है कि that you have to conduct the elections in fair and transparent manner. Whatever you do, you have to make it fair and transparent. इसी को सुन लीजिए आप, इसको सुन के फॉलो कर लीजिए। तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को लगाना है, लॉ लेकर आना है, ये बहुत जरूरी है ताकि जो वॉयलेट करते हैं इस कोड को उनके खिलाफ पनिशमेंट हो सके, उनको सस्पेंड किया जा सके या कोई भी एक्शन लिया जा सके। इलेक्शन कमीशन अपने आप को फिलहाल बोलती है कि सरकार हमारे पास दांत नहीं है काटने को।
अरे दांत नहीं चाहिए, जज्बा चाहिए, और जज्बा तुमको आर्टिकल तीन सौ चौबीस देता है। तुम करके तो देखो, हम तुम्हारे साथ हैं। चलिए आज के लिए शायद यही हमारा अंतिम टॉपिक भी था। आपको बता दें, Triumph batch in English, now again I am repeating, today is the last day of the offer. कहां हैं आप लोग? अगर आपको लगता है कि जुड़ना है, साथ में पढ़ना है मजेदार तरीके से, ट्रायम्फ बैच इंग्लिश में जुड़ जाइए। सी एम सी कोड मत भूलिएगा, हो सकता है ये कोड आपको बहुत फायदे दिला दे। Batches are already there, live classes, one to one doubt solving sessions, plus we also have this study material being delivered to you. हमारे पास लक्ष्य बैच है, शुद्ध हिंदी माध्यम में जिनको तैयारी करना है वो लक्ष्य बैच के साथ अपने आप को जोड़ लें और वहां पे कोड लगा दे सी एम सी। जब आप लेने जाएंगे कोई भी सब्सक्रिप्शन तो आप लगा सकते हैं। सब्सक्रिप्शन का हिंदी हम आपको ढूंढ के बताते हैं अगले सेशन में। ये भी बैच चालू हो चुका है, आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। अच्छा, इस टेस्ट से अभी तक कौन रजिस्टर नहीं किया सही बताइएगा। रजिस्टर करिए, अभी जाके नीचे जाकर रजिस्टर करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। टेस्ट देने में आपको क्या जा रहा है, टेस्ट ही तो देना है। बारह तारीख और छब्बीस मई को है, ठीक है, साढ़े नौ बजे और ढाई बजे। एक तो कल ही हो जाएगा, साढ़े नौ बजे दीजिएगा, फिर ढाई बजे दीजिएगा। देखिए तो रैंक क्या आ रही है, और फिर अपना स्कोर हमारे साथ शेयर करिएगा। कहाँ शेयर करेंगे? चंद्रमौली एस I R पे शेयर करिएगा, पता चले आप लोग कितनी पढ़ाई कर रहे हैं। चलेगा? चलिए बहुत बढ़िया, आज के लिए बस इतना ही। That would be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद। अपना ध्यान रखिएगा, और निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। बाय, टेक केयर, जय हिंद।